हेलो फ्रेंड्स, shubhi ki tips में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही बेहतरीन डिश अंडा पराठा। अंडा तो आपने सभी खाया है और पराठा भी सभी ने खाया है, पर अंडा पराठा किसी ने खाया है। इसके लिए मैंने लिया सबसे पहले एक अंडा, उसे मैं फोड़ लूँगी और बाउल में निकाल लूँगी। हम यहाँ पे दो अंडे का पराठा बना रहे हैं, इसलिए हम दो अंडे डाल लेंगे। देखिए, एक अंडा को मैंने पहले ले लिया है। अब इसमें थोड़ा सा डालेंगे नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है हमें, क्योंकि अंडे में ज़्यादा नमक अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए थोड़ा सा नमक डाल दिया। अब इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। चलिए तो इसे फटाफट से फेंट लेते हैं। जो हम ऑमलेट बनाने वाले हैं पराठे के लिए, वो अच्छा फूलना चाहिए और पफी पफी बनना चाहिए, इसलिए हमने पहले एक अंडे को अच्छे से फेंट लिया है। आप जितना ज़्यादा अंडे को फेंटेंगे, आप कुछ भी बनाएंगे तो अंडा उतना ही ज़्यादा पफी बनता है, और नहीं फेंटेंगे तो बिल्कुल भी पफी नहीं बनता। अब मैं इसमें डालूंगी एक बारीक कटा हुआ टमाटर, चार हरी मिर्च बारीक कटी हुई और एक प्याज बारीक कटा हुआ। सभी को डाल के मिक्स कर लेते हैं। मैं यहाँ इतने ही चीज़ों से एग पराठा बनाने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। यकीन मानिए आप, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसे अच्छी तरह से फेंट लेते हैं ताकि सारे चीज़ अच्छे से अंडे में मिक्स हो जाएं, नमक भी मिक्स हो जाए और बहुत ही अच्छे से हमारा एग पराठा बनने के लिए तैयार हो जाए। चलिए तो ये इसको फेंट लिया जाता है फटाफट। जितना ज़्यादा आप फेंटेंगे उतना ही अच्छा आपका एग पराठा बनेगा। अब एग पराठा बनाने के लिए हमें चाहिए रोटी। देखिए मैंने यहाँ रोटी बेल के रखी, रोटी हल्की सी मोटी है, इसे तवे में डाल लेंगे और दोनों साइड से अच्छी तरह से सेक लेंगे। रोटी को आप जितने अच्छे तरीके से चारों तरफ से सेकेंगे वो इतनी अच्छे से फूलती है रोटियां। देखिए गैस में हमने रखा और रोटी बहुत ही अच्छी तरह से फूल चुकी है। इसका मतलब है कि एग पराठा बनाने के लिए रोटी एकदम परफेक्ट है। अब इसे तवे में वापस डाल लेंगे। दोनों ही साइड से रोटी को अच्छे से सेक लिया। अब हम रोटी को पलटा लेते हैं और मैं इसके ऊपर थोड़ा सा डाल देती हूँ बटर। आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने बटर से सेका है, हल्का सा लगा के छोड़ दिया था बस। और देखिए हमें एग पराठा ऐसे बनाना है जहाँ रोटी साइड से जिस जहाँ से भाप निकलता है ना रोटी का, उस एरिया को हम थोड़ा सा चिमटे की हेल्प से या फिर चाकू से हल्का सा खोल लेंगे। देखिए खुल चुका है जहाँ से भाप निकलता है किनारे से। और जो हमने बैटर बना के रखा था अंडे का, उसे हम रोटी के अंदर डाल देंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। थोड़ा सा तो मेहनत है लेकिन डिश बहुत अच्छी है। अब इसे अंदर पैक कर दिया। अब इसे एकदम लो फ्लेम में इसे सेकाने देंगे और इसे बहुत अच्छी तरह से सेकना है ताकि अंदर से अंडा पूरी तरह से पक जाए और खाने में बहुत अच्छा टेस्ट आए। देखिए सेका गया है। अब मैं इसे पूरे बटर से ही सेकूंगी इस पराठे को, और यकीन मानिए अंडा भी बहुत अच्छी तरह से पक जाता है। ऊपर से क्रंची, अंदर से सॉफ्ट, और टमाटर प्याज अलग-अलग चीज़ों का सब्जियों का फ्लेवर आता है। अब मैं इसे पलट दिया। देखिए बहुत ही सुंदर दिख रहा है ये।
जैसे रोटी फूलती है ना, वैसे ही एग पराठा भी फूलता है। देखिए रोटी को एक बार हमने तो फुला ही चुका है गैस में। अब देखिए तवे के ऊपर एग पराठा भी बहुत अच्छे से फूलेगा। जब रोटी अगर फूल जाए आपकी तो मानिए रोटी पक चुकी है, और नहीं फूलती तो वो रोटी अच्छी नहीं लगती है। देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी तरह से हमारा एग पराठा फूल चुका है और बहुत ही अच्छा बना है और अच्छा दिख भी रहा है। बाहर से एकदम क्रंची क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्टनेस। हल्का सा तो egg बाहर होगा ही, पर वो टेंशन की बात नहीं है। टेस्ट आना चाहिए डिश में और दिखने में सुंदर होनी चाहिए। और देखिए बनकर तैयार हो रहा है हमारा एग पराठा, बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि कैसा लगा। और देखिए अब इसे हम पलट लेंगे। ये अच्छी तरह से सेका गया है, अंदर से भी पक चुका है। देखिए क्या मस्त दिख रहा है और ये पक चुका है। इसे मैं दो मिनट और सेकूंगी ताकि ये और क्रंची हो जाए। देखिए कितना पफी दिख रहा है और बहुत ही अच्छी तरह से सेका चुका है। बटर भी लगाएं तो बहुत टेस्टी लगता है बटर लगाने से। तो फ्रेंड्स आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि कैसा लगा एग पराठा। चलिए तो ये बनकर तैयार हो चुका है, इसे अब प्लेट में निकाल लिया जाए और मैं इसे आपको कट करके भी दिखाऊंगी कि ये कैसे दिखता है अंदर से। ठीक है, चलिए तो अब हम इसमें रख लेते हैं थोड़ा सा प्याज, क्योंकि जब तक एग पराठे में प्याज ना हो, कच्ची प्याज, तो मज़ा नहीं आता। मैंने इसमें प्याज रख लिया है। दिखने में तो एकदम लाजवाब दिख रहा है। आप इसे सॉस के भी साथ खा सकते हैं, ग्रीन चिल्ली के साथ खा सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन हैं आपके पास इसे खाने के लिए, या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है खाने के लिए। चलिए अब इसे चाकू से कट कर लिया जाए, बिल्कुल पिज़्ज़ा जैसे। मैं त्रिकोण काट रही हूँ, देखिए, और बहुत ही ईज़िली ये कट भी रहा है। ऊपर से बहुत क्रंची है हमारी रोटी पराठा और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। चलिए तो ये हम काट चुके हैं। अब मैं इसे दिखाती हूँ कि कैसा बना है। देखिए कितना मस्त दिख रहा है, पिज़्ज़ा की तरह एकदम पफी पफी टमाटर का रेडनेस। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank.